बच्चों, मैं Dr Sachin Shukla और आज हमारा टॉपिक रहेगा कि हम किसी दिए हुए बिंदु से और किसी हुई दी हुई रेखा के समांतर एक रेखा को खींचना, यानी किसी दी हुई रेखा के समांतर किसी बिंदु से एक समांतर रेखा को खींचना। अब इसको हम कैसे कर पाएँगे, इसको हम देखते हैं यहाँ पर। बच्चों, हमें एक रेखा दे रखी है एल और उस पर एक बिंदु स्थित है बी, हमने मान लिया, और इस रेखा के बाहर एक बिंदु है ए। तो सर्वप्रथम हमें क्या करना है, ए को इस बिंदु बी से मिलाते हुए एक रेखाखंड हमने खींच लिया ए बी। अब बी को केंद्र मानकर हमें किसी त्रिज्या का एक चाप लगाना है और इस प्रकार से चाप लगाना है कि यह चाप रेखा एल को तो बिंदु सी पर काटता है, हमने सी नाम दिया है जिस पर काटता है वो, और ए बी रेखाखंड को वो डी पर काटा है। अब हमें करना क्या है, हमें ए को केंद्र मानकर वही दूरी का चाप जो हमने बी से सी के बीच लगाया था उसी दूरी का एक चाप लगाना है ए को केंद्र मानकर प्रकार और पेंसिल की सहायता से। और यह चाप आप देख सकते हैं ए बी रेखाखंड को बिंदु जी पर काट रहा है। अब हमें सी से डी के बराबर की दूरी को प्रकार और पेंसिल की सहायता से लेकर हमें जी से केंद्र मानकर उसी दूरी का एक चाप लगाना है जी चाप पर, जिसे हम देख पा रहे हैं कि यह बिंदु एच पर काटेगा। यह चाप जो हमने लगाया है वो जी चाप को बिंदु एच पर काटेगा। अब ए को एस से मिलाते हुए हमें एक रेखा खींच देनी है, जिस रेखा का नाम है एम, और हम देख सकते हैं कि ये जो हमारी एम रेखा बनके आई है जो बिंदु ए से होकर जा रही है, वो जो लाइन दे रखी थी आपकी एल, उसके ठीक समांतर रेखा है। और इस प्रकार से हमने किसी दिए हुए बिंदु से किसी दी हुई रेखा के समांतर एक रेखा का निर्माण हमने कर लिया बहुत आसानी से।